जैहिन साथियों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्शनों के बारे में यादी आप लोग इस प्रशनों का उत्तर जानते होंगे तो कॉमेंट करके उसका उत्तर जरूर बताएं और वीडियो को पूरा अंत्तक अवश्य देखिए चलिए शुरू करते हैं आप पूर्शनों का सर्वाधेक मत दाताओं वाला देश कौन है आपके ऑप्षन है ए भारत बी भूटन सी बंगलादेश डी रूस आपका सही जवाब हो जाएगा ए भारत आपका दूसरा प्रशन है किस ग्रह को शाम का तारा इवनिंग स्टा कहा जाता है आपके ऑप्षन है आपका सही जवाब हो जाएगा बी शुक्र आपका तीसरा प्रशन है शुचालय के उप्योग को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किये गए अभियान का नाम क्या है आपके ऑप्षन है A. पर्दा है पर्दा, B. दर्वाजा बंद, C. खुली सोच, D. न तुम हमें देखो आपका सही जवाब हो जाएगा बी दर्वाजा बंद, आपका चौथा प्रशन है किस जानवर को हर वस्तु दोगुनी बड़ी दिखाई देती है आपके ऑप्षन है A. शेर, B. बाग, C. चीता, D. हाथी आपका सही जवाब हो जाएगा D. हाथी आपका पांचवा प्रशन है सबसे बड़ा सांप कौन सा है आपके ऑप्षन है A. अजगर, B. पाइथन, C. और सांप, D. कोब्रा आपका सही जवाब हो जाएगा B. पाइथन आपका च्छठा प्रशन है निम्नलिखित प्रोटीनों में से कौन ऐसा है जो अधिकान श्विशानों, वायर्सों के लिए प्रभावी है आपके ऑप्षन है A. ग्लुटेमिन, B. इंचफरोन, C. केसीन, D. इन में से कोई नहीं आपका सही जवाब हो जाएगा B. इंचफरोन आपका सातवा प्रशन है किशकिंधा से बाली द्वारा निशकासित किये जाने के बाद सुग्रीव कहां रहने लगे थे आपके ऑप्षन है A. मैनाक परवत पर B. रिशमूक परवत पर C. महेंद्रा परवत पर D. इंद्रकील परवत पर आपका सही जवाब हो जाएगा B. रिशमूक परवत पर आपका आठवा प्रशन है पुरिधावस्था में मनुश्य की हड्डियां क्यूं कमजोर हो जाती है आपके ऑप्षन है A. आयोडीन की कमी से B. लोहे की कमी से C. केल्शियम की कमी से D. कोबाल्ट की कमी से आपका सही जवाब हो जाएगा C. केल्शियम की कमी से आपका नौवा प्रशन है मनुश्य में कुल कितनी हड्डियां होती है आपके ऑप्षन है आपका सही जवाब हो जाएगा B. 206 आपका दसवा प्रशन है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है आपके ऑप्षन है A. रेनिन B. टाहलिन C. टैनिन D. रेजिन आपका सही जवाब हो जाएगा B. टाहलिन आपका ग्यारहवा प्रशन है नागपाश नामक अस्त्र मेगनाद को किसने प्रदान किया था आपके ऑप्षन है A. शेव B. इंद्र C. ब्रमह D. रावन आपका सही जवाब हो जाएगा B. इंद्र आपका बारहवा प्रशन है चिकित्साव युद्ध में उप्योग के लिए किम किरनों पर नवीनता मनुसंधान हो रहा है आपके ऑप्षन है A. एक्स किरने B. लेसर किरने C. गामा किरने D. कैथोड किरने आपका सही जवाब हो जाएगा B. लेसर किरने विभीशन की पत्नी का नाम क्या था? आपके ऑप्षन है A. सुरसा B. सर्मा C. सुमती D. संगना आपका सही उत्तर क्या होगा? कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकोन आउन कर लीजिए ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँचे धन्यवाद